लगेगी आग तो आएंगे कई घर जद में आखिर ऐसा क्यों कहा सिद्दू मूसेवाला के पिता बलकौर सिंग ने जियाँ पंजाबी सिंगर सिद्दू मूसेवाला के पिता बलकौर सिंग की अचानक आई इस प्रतिक्रिया ने राजस्थान में हलचल पैदा कर दी है बलकॉर सेंग ने अपने शोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट कर लिखा कि लगेगी आग तो आएंगे कई घर जद में यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है सिद्दू की हत्या के 556 दिन बाद बे इंसाफ के इंतिजार में है जब तक सरकारे गैंग्स्टरों को शेय देती रहेगी तब तक लोगों के घरों के चिराग इसी तरफ बुझते रहेंगे बलकॉर सिंग ने आगे लिखा कि मेरी लड़ाई सिर्फ मेरे बेटे सिद्दू मूसेवाला को न्याय दिलाने के लिए नहीं है बलकि गैंग्स्टर राजनितिक गट जोड की रीड तोडने के लिए परिवारों को ऐसी आपदाव से बचाने के लिए भी है आपको बता दे कि सिद्दू मूसेवाला के पिताब अलकॉर सिंग ने राजपूत आफ इंडिया की एक पोस्ट को शेर करते हुए ये सब बाते लिखी है दरसल राजपूत आफ इंडिया नाम से लिखी गई इस पोस्ट में लिखा है कि जानना चाहेंगे कि ये अपरादी बेखॉफ क्यों है क्योंकि हम जातियों में बटे हुए है जब इसी रोईद गोदारा और गोल्डी बराड ने सिद्धु मूसेवाला को मरवाया तो हम बोले कि लॉरेंस बिश्णोई गैंग देश भक्त है खालिस्तानियों का सफाया कर रही है पर दुख्ये सगल्द है वी जटता पूथकल्दा रहे गया लार उससर जे तो इनना पाबर फिलना है मैं कर दो आज़ इस लोटी वाफ्स कर दो सत्वन्जा साल्दा होगा करती रहे कि ते टक्कर की देख ली तरु उस्वदी प्लोड़ टक्र देखे जाओंगे मैं कर दो आजबा देना कर देना मैं करना जेमल तेरे मुरे घुटे के एक जहां मेरी लाज दे ठेटे बार के जाए हुए थी अज़ी इना का दाम राकते हैं अज़ी गौर्मट उन दसने चोने हैं अज़ी मरे दी हुए हले तेरी इसकोट के साहरे नीचे हुदे बेशक सवेरे बावस लेला जे मैं अर्जी देजा मैं जेट दा पुत नीचे दूब लिया के अर्जी बात दा तो स्कोटी में मिला हु झाओे जिचे बेख़ा केजड़ हैं